Hello to all, welcome to Shalu's kitchen. मैंने बनाया यहाँ पे milk peda, जो कि बहुत टेस्टी, बहुत यमी है और ये फटाफट से पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी आप घर पे बहुत ईज़िली इसे बना सकते हो। कभी कभी मन होता है अचानक से कुछ मीठा खाने का और वो भी हल्का मीठा, तो ये ऑप्शन बहुत अच्छा है, इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके लिए मैंने लिया था एक कप दूध, ये मैंने फ्रिज से लिया था तो डायरेक्ट इसको यूज़ नहीं करना था, तो इसको मैंने हल्का सा गुनगुना कर लिया था। बिल्कुल हल्का सा गुनगुना करना है, देखिए जिससे फिंगर हम अंदर डालें तो जा सके ईज़िली। अब इसे मैंने हाफ कप जैगरी पाउडर यानी कि गुड़ का पाउडर ऐड किया है। इसकी जगह आप गुड़ भी ले सकते हो, गुड़ को कट कर लीजिए और या तो चूर कर लीजिए, वो भी ऐड कर सकते हैं, या फिर जैगरी पाउडर ऐड कर दीजिए। इसको मैंने गुड़ से बनाया था तो ये बहुत हेल्दी पेड़े भी थे। और इसके बाद मैंने इसका लिक्विड को, गुड़ मेल्ट हो गया था, छान लिया एक कढ़ाई में। कढ़ाई को पहले हमें गैस पे नहीं रखना है, यहीं पे मिक्स करना है हर चीज़ में। इसके साथ मैंने इसमें एक कप milk powder ऐड किया है, इसी से हम अपने पेड़े बनाएंगे। बस इसे अच्छे से अब मिक्स करना है कि इसमें कोई लम्स यानी कि कोई गुठली ना रहे, तब तक हमें इसे मिक्स करते रहना है। बहुत टेस्टी पेड़े हैं, इसमें ना पनीर की ज़रूरत है ना मावा की, सिर्फ दो से या तीन इंग्रेडिएंट्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी और वो हमारे घर पे ईज़िली से मिल जाता है, अवेलेबल रहता है। तो आपको भी अगर एकदम से कुछ हल्का मीठा खाने का मन है या फिर कभी-कभी कोई गेस्ट आने वाले इंस्टेंट से, तो ये हेल्दी से पेड़े बनाइए, बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है और बहुत टेस्टी लगते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे हम किसी स्पैचुला की हेल्प से या फिर कोई स्पून ले लेंगे, जिससे कि ये प्रॉपरली मिक्स हो जाए, इसमें कोई लम्स ना रहे। अब मैंने इसमें फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची को क्रश करके ऐसे डाल दिया है, उसके छिलके हटा दिए थे, छिलकों को मैं चाय में यूज़ कर लेती हूँ। और इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये ऑप्शनल है, अगर आपको ऐसे सादे पेड़े पसंद है तो आप सादे भी बना सकते हो, बट इलायची डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और बहुत यम्मी लगते हैं ये। तो देखिए प्रॉपरली से मिक्स हो चुका है एकदम से। अब इसमें मैंने जो मिक्सचर बनाया था मिल्क का, उससे मुझे सिर्फ हाफ़ कप की ज़रूरत हुई थी, हाफ़ कप बच गया था, इसको मैं वेस्ट नहीं जाने दूँगी, इससे मैं चाय बना लूँगी। तो हाफ़ कप दूध से देखिए कितनी अच्छी सी मिठाई रेडी हो जाएगी। अब हम गैस पे इस कढ़ाई को रख देते हैं और इसे लगातार चलाते रहना है, जिससे कि ये तली में चिपके ना, ये बीच में चिपकने लगता है, इसलिए इसको ध्यान रखना है और अच्छे से चलाते रहना है कि जले ना। बस थोड़ी देर में ये गाढ़ा होने लगेगा और हमारा मिक्सचर रेडी हो जाएगा पेड़े के लिए। तो बस इसे लगातार स्टिर करना है, हिलाते रहना है।
स्पेशली आपको बीच में इसको हिलाते रहना है, बीच में जल्दी लगने लगता है और इसको बनाने के लिए आप नॉन स्टिक ही कढ़ाई का यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये फटाफट से देखिए गाढ़ा हो रहा है धीरे धीरे लगातार चलाना है कि इसमें लम्स ना बने और एक अच्छा सा मिक्सचर तैयार हो जाए, ये सूख जाए, तब तक हमें इसे कुक करना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ चम्मच घी। आधा चम्मच बस घी की ज़रूरत है, ज़्यादा कुछ नहीं डालना है इसमें, बस ये स्पेशल पेड़े बहुत अच्छे से तैयार हो जाएँगे घर पर। बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। धीरे धीरे कढ़ाई की तली को छोड़ने लगेगा मिक्सचर, जैसे जैसे गाढ़ा होगा अच्छे से चलाते रहेंगे। देखिए इकट्ठा हो रहा है गाढ़ा होकर। आप चाहें तो गुड़ की जगह चीनी भी डाल सकते हो, शुगर वाले पेड़े भी बना सकते हो, बट थोड़ा गुड़ से इसका टेस्ट अलग आता है और गुड़ थोड़ा हेल्दी भी होता है बॉडी के लिए, तो इसको एक बार गुड़ से ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए सब कलेक्ट कर लिया, एक जगह हो गया इकट्ठा, गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, किसी दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे जिससे कि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। प्लेट में निकाल लिया है। अब हमने हाथ में थोड़ा सा घी ऐड कर लिया और ये बहुत गर्म है, थोड़ा इसे और ठंडा होने देंगे। तब तक मैं एक पेड़ा आपको बना के दिखा रही हूँ। हाथ से अच्छे से मसलते हुए इसे पेड़े का शेप देना है। आप चाहें तो इसे फैलाकर बर्फ़ी कट कर सकते हो या फिर गोल लड्डू बना सकते हो। मैंने यहाँ पे पेड़े बनाए थे, मुझे पेड़ा खाने का बहुत मन हो रहा था इसलिए मैंने पेड़े बनाए हैं इसके। बस ऐसे ही राउंड राउंड करके इसको करना है। बहुत गर्म था अभी, तो थोड़ा थोड़ा घी लगा के मैं कर रही हूँ। और जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो घी लगाने की भी ज़रूरत नहीं बनेगी, पड़ेगी। इससे बहुत ईज़िली अपने आप ही बनते चले जाएँगे। और मैंने इसको डेकोरेट कर दिया था, थोड़ा सा इलायची को खोलकर उसके जो दाने होते हैं ना उनको निकाल लिया था और उनको इस पर चिपकाते जा रहे थे। तो ये थोड़ा देखने में भी सुंदर देखने में भी सुंदर लग रहे थे। और इसी तरह करते हुए हमने अपने सारे पेड़े बना लिए। देखिए थोड़ा सा ठंडा होने के बाद बहुत जल्दी जल्दी बनते हैं। उसके बाद मैंने एक स्पून की हेल्प से इसको हल्का हल्का सा प्रेस कर दिया था। आप चाहें तो इसको किसी भी शेप में कोई भी इसमें डिज़ाइन भी बना सकते हो, बट मैंने सिंपल ही रखा था और सब में इलायची के दाने प्रेस कर दे रही थी, इससे हमारे इलायची वाले पेड़े तैयार हो गए थे।
और मैंने कोई मेज़रमेंट से ही पेड़े का आकार नहीं रखा था, बस ऐसे ही उठा रही थी, बनाते जा रही थी। तो आप चाहो तो इसको किसी स्पून से थोड़ा थोड़ा मेज़रमेंट करके बना सकते हो, बट मुझे बहुत मन कर रहा था खाने का। तो अगर कोई गेस्ट आ रहा है तो आप बेशक उसको मेज़रमेंट करके छोटे छोटे से पेड़े बनाइए, बहुत अच्छे लगेंगे। और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, मैंने कितने स्वादिष्ट लग रहे हैं देखने में ही मन कर रहा है बस खा लेते हैं इनको। तो चलिए मैं खाने जा रही हूँ, आप भी बनाइए, खिलाइए सबको और मुंह मीठा करिए। देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं, मैंने कट करके स्पून से दिखाया है। ये लीजिए, टेस्ट करके बताइएगा ज़रूर आपको मेरे पेड़े कैसे लगे। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फेसबुक पे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। Bye bye, see you soon.